प्रफिए प्रफिए और जल नमस्कारम मैं हूँ योगिनित्या हमारे शरीर में पांस तत्व हैं अगनी, वायू, अकाश, पृत्वी और जल पांस तत्वों से शरीर बना है और हम पांस तत्व ही ग्रहन करते हैं डाइट हो गई, हमारे सांस लेना हो गई, यह सब हम पांस तत्व ही अंदर लेते हैं, जो तत्व बढ़ जाए उसको हम कहा देते हैं यह दोश बढ़ गया, जो तत्व घट जाए हम कहते हैं यह क्षीन हो गया, इसी तरह जब वायू बढ़ती है शरिर में और हमारे अंदर अ अकाश तत्व बढ़ता है, अकाश तत्व बोलते हैं स्पेस बढ़ना, खाली जगा बढ़ना, तो हम कहा देते हैं कि वात बढ़ गया, यह दोनों बढ़ने को हम कहा देते हैं वात बढ़ गया, और यह बढ़ता क्यूं है, इस पे एक मिनिट में चर्चा कर लूँगा, फिर म मैं बता दूँगा कि कौन सी चीजें आपने इस में नहीं लेनी जो कि वात को भड़ाते हैं तो आईए सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि वात को जादा समझना हो तो इतना समझें कि वात को तरावट पसंद है खुश्की ना पसंद है तरावट का मतलब होता है घी वाईू को पसंद है अगर यह चीजें बाड़ी में है पूरी नम researching पूरी तरावट हलकी हलकी गर्माट, जादा नहीं, जादा गर्मी बढ़ती है शरीर में, फिर गर्मी बढ़ने से पित बढ़ जाएगा, अगनी बढ़ जाएगा और जादा, इसलिए वायू को हलकी हलकी गर्मी पसंद है, उसके उल्ट वायू अगर ठंड हो जाए शरीर में, ठंड पढ़ ज जाते हैं अपनी डाइट में या बासी चीजें ज्यादा खाने लग जाते हैं या थंडी चीजें ज्यादा खाने लग जाते हैं थंडी चीजें ज्यादा खाने लग जाते हैं थंडी चीजों से मेरा मतलब यह नहीं कि थंडी कोई फ्रिज की निकली हुई फ्रिज वाली भी और दूसरी भी कई बार हम थंडी पर थंडी चीज लेते जाते हैं. बार-बार कछ्चय सलाद खाना, बार-आप ऐसी चीज़े लेते जाना, तो वो चीज़े इनको खराब करते हैं. तीन चीजें समझ लो, ठंडी चीजें, बासी चीजें और खुश्क चीजें यही इनी के उपर सारा वात टिका हुआ है, इसी से गड़बड होता है अब हम बात कर लेते हैं शोटी डिटेल में जिसे खुश्क चीजों में ड्राइफ रूट आ गया सुखा खुश्क चीजों में ज़्यादा चाहे अंदर जो पीते रहते हैं कई लोगों को मैंने देखा, एक आद बार चलो कोई बात नहीं किसी को लगता है कि मैं नहीं रह सकता इसके बिना तो एक बार डिक वाली चाहे पी ली तो पी ली लेकिन लोग क्या करते हैं दिन में 3-4-4 cup चाहे पीते हैं बोले नहीं मैंने अब तो गटा दी हुई है मैंने गोला क्यों कितनी लेते हैं बोले अब 3 cup ही लेता हूं तो इसका मतलब फिर पहले और ज्यादा लेते थे तो इस आदत को बदलना है जितनी अपनी कंट्रोल में रखोगे उतना ही आपका वायू बैलनस रहेगा खुश्क चीजों में और कह सकते हो कि जैसे कोई भी चीज ऐसी है कि जैसे आप कई लोगों में आदत होती है कि आप ओयल डालना है नहीं बिलकुल भी हम ओयल डालेंगे तो हमारा फैटनिंग हो जाएंगे हम बर्मोटे हो जाएंगे ऐसा नहीं है आप वर्जिश करिए खूब अगर ओयल बिलकुल बंद कर देंगे शरीर को देना तो हमारी 206 हड़िया है हर हड़ि के बीच में ग्रीस चाहिए तो वो चीज तरावट नहीं पूरी होगी तो खुश्की बढ़ेगी खुश्की बढ़ेगी तो गैस बनेगी जो ज़्यादा बुखे रहते हैं ज्यादा वर्त रखते हैं उससे भी खुश्की बढ़ जाती है ज्यादा बुखे नी रहना ज्यादा ज्यादा ओवर भी नी खाना तो इसलिए ये चीजें ध्यान रखनी है खुश्की ना बने अंदर खुश्की के लिए थोड़ा बहुत मैंने पांस टिप्स दिये हुए हैं कि आपने नाक में सरसों का तेल लगाओ, मलदवार में तेल लगाओ, नाभी में तेल लगाओ और इसी तरह मूँ में कुल्ला करो तेल का, तेल भर के रखो इसी तरह मालिश करो शरीर की, क्योंकि मालिश करते एक तरावट मिल गई, घी मिल गया, शरीर को तेल मिल गया, जो भी लगाना आपने, दूसरा उसको थोड़ा घर्शन करते जब रगड़ते तो थोड़ी गर्मी पैदा होती शरीर में, तो मैंने आपको बोला था कि थोड़ आपका फ्रिज का निकाल के खाना, फ्रिज मैं मसाली रख देते हैं, फ्रिज में ड्राइफ रख देते हैं, इसमें सेफ रहता है, ऐसा कुछ नहीं है, हमारे यहां हजारों सालों से यह चला रहा है, हम अच्छे से airtight contingers में डालके चिज़्य रखते हैं, उससी अज़्य नहीं है कि फ्रिज में आप मुसाले रखें पहले मुसाले फ्रिज में नहीं रखें लोग गलत खाते थे नहीं यह हमारा ट्रेंड बदल दिया बाहर के लोगों ने उनके वहां पर अच्छे से मौसम नहीं है सिर्फ ठंडी पड़ती रहती है कोई चीज बाहर रखते हैं तो नमी पकड़ लेती है इसलिए वह ऐसे करते हैं बाकी हमारे यहां ऐसी को जुरूरत नहीं है आप फ्रिज में लगी बार बार चीज़ें खाओगे फ्रिज का पानी फ्रिज की सब्जी लोग काते है मैं लोकी खाता हूं मैं सवेरे लोकी बना लेता हूं सारा दिन मैं फिर लोकी खाता हूं अच्छा मैंने का फिर वो कैसे फ्रिज से निकालता हूं थोड़ी गरम करता हूं खा लेता हूं यह मत समझे लोकी खाओगे तो आपका बोडी हल्की रहेगी लोकी फ्रिज की निकाल निकाल के गरम करके खाओगे तो वह तो बहुत ही खराब है जो भी ची सकते चावल लेकिन बार ठंडे हो गए एक बार चावल उसको गरम करके लेते तो वात दोश बढ़ेगा जिनको तो कोई दिक्कत नहीं है वात दोश बैलंस हो गया तो वो कभी कभार बदफरेजी कर ले तो चल जाएगा लेकिन जिनको प्राब्लम है उनको तो एक मिट में पक साफ होता है पेट साफ हो जाता है लेकिन पेट साफ होने का टाइम कोई नहीं है यह वात दोश का लक्षन पेट साफ होए इना मिल्कुल यह पित का लक्षन है तो वात के प्रावलम को समझना पड़ेगा आपको कि यह चीज लाइफस्टेल से जादा हमारी डाइट के से कम खराब होती है अगर आप नॉर्मल ले रहे हो तो उससे नहीं खराब होगी अगर आप डाइट लेने का धंग गलत है टाइम गलत है तो वात बिगड़ जाएगा टाइम को समझना मीन्स के टाइम फिक्स करना सुबह दफैर शाम का बाकि फिर भी कुछ वाई चीज़े होती है बासी वो बोलते हैं पंजाबी में वाई को तो वाई चीज कौन सी होती है एक तो वाई हो गया जो रात का पड़ा हुआ हो रात की पड़ी चीज हो गई फ्रिज की पड़ी चीज वाई हो गई दूसरी वाई चीज का मतलब होता है कि आलू कड़ी राजमा ठंडे चावल ब कच्छा सलाट भी कराना पढता है यह चीजे ध्यान देनी होती है यह एक बर वाय disproportionately आ जये फिर आप शले सकते हो और बातदोश में क्या मना होता है बातदोश में पत्तेदर सब्सवाण मना होती है ने बिशक किशक्ता बायु करते रहने और आकर में सब ब्र merelymam के बारे में बता दूंगा फिर मैं बताऊंगा कि वात पित कठा हो तो कौन से चीज़ें करनी होती है पित और कफ कठा हो तो कौन से चीज़ें करनी होती है फिलहाल इतना समझ लीजिए आज फिलहाल इतना ही नमस्कार लालालाला